तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके अपने चैनल Gtxrajput Gaming में। और मैं आपके लिए बहुत ही शानदार freefire की टेक्निक लेके आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी टेक्निक, एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसे आप यूज़ करके अपने, जी हां दोस्तों, आप अपने कॉइन, जी हां दोस्तों, आप अपने जो है सिल्वर कॉइन जो है उन्हें आप अपने डायमंड में बदल सकते हो। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अगर आप इस वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा। और मैं आपको बता दूं कि क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो सकती है तो मैं इसके शायद दो पार्ट अपलोड करूंगा। तो फर्स्ट पार्ट ये समझ लीजिए और सेकंड पार्ट भी इसका हम बनाएंगे। तो दोस्तों क्योंकि ये टेक्निक जो है थोड़ी बड़ी होगी, वीडियो में हो सकता है आप लोगों को बस अगर आप हमारी जो टेक्निक है इसे बस अगर आपने स्टेप बाय स्टेप अगर फॉलो किया तो आपको मैं हंड्रेड परसेंट जो है मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डायमंड्स कॉइन को जो है, जी हाँ दोस्तों, आप अपने सिल्वर्स कॉइन जो इतने भी होते हैं आप अपने गेम प्ले करते हो उस पर आपको सिल्वर कॉइन्स मिलते हैं और उन कॉइन को आप अपने डायमंड की में जो है ले सकते हो। आप डायरेक्ट उसे डायमंड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी तो आपको हंड्रेड परसेंट जो है ये टेक्निक आपके freefire पे आप यूज़ कर सकते हो। ये कोई भी हैक नहीं है, बल्कि हम डायरेक्ट बाईपास करेंगे, कॉइन को डायरेक्ट जो है डायमंड में बदल देंगे, जिसकी मदद से आप डायरेक्ट जो है डायमंड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे मैं एवरी संडे को गिव अवे करता हूं टेन थाउजेंड डायमंड के, और साथ ही हम टूर्नामेंट करते हैं और टूर्नामेंट विनर को देता हूं फाइव थाउजेंड का पेटीएम कैश। तो दोस्तों आप हमारे टूर्नामेंट में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और जीत सकते हैं पाँच हज़ार का पेटीएम कैश। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं शुरू करता हूं और इसमें जो टेक्निक आपको बताऊंगा, आपको बस इसी टेक्निक टेक्निक को फॉलो करना है और अपने freefire पे, जी हाँ, अपने freefire के जितने भी कॉइन है उन्हें आप अपने डायमंड में जो है बदल सकते हो। इसी वीडियो में जो है मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने डायमंड जो है कॉइन की मदद से ले सकते हो, वो भी आपके पास अगर पैसा नहीं है फिर भी आप जो है अपने मोबाइल में इसे यूज़ कर सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि आज की जो टेक्निक है ये मैं मोबाइल पे सबसे पहले आपको बता रहा हूँ और उसके बाद जो है आपके लिए पीसी पर भी, अगर आप पीसी पर freefire खेलते हो तो उस पर आप कैसे ये यूज़ कर सकते हो उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे ले जाऊंगा जहां पे ये टेक्निक कैसे काम करती है, कैसे आप अपने सिल्वर्स कॉइन को जो है डायमंड में ले सकते हो, वो सब कुछ इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें। तो दोस्तों चलिए आज की जो ये वीडियो है शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हमारी ये वीडियो बहुत लंबी है, इसलिए मैं इसके दो पार्ट बनाऊंगा। तो पहले पार्ट में बताऊंगा कि आपको कौन सा एप्ली कौन सी वेबसाइट में जाना है, कौन सी टेक्निक यूज़ करनी है और सेकंड पार्ट में ये कैसे कंप्लीट होगा वो सब कुछ आपको बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं। तो सबसे पहले मैं हमारी होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ। तो आप देख सकते हो हम हमारी होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको अपने एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है। जी हाँ दोस्तों, आपको एक मोबाइल की एप्लीकेशन की ज़रूरत है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा और आपको अपने सर्च बॉक्स में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है ए एप्स एप्स एडिट आप सर्च कीजिएगा। तो यहाँ पे जो है इस तरह से आपके सामने पेज खुल जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोगों को एक एप्लीकेशन, I am sorry दोस्तों, तो ऐप्स एडिटिंग आप सर्च कीजिए। तो यहाँ पे देखिए आपको एक ऐप्स मिले। तो दोस्तों जैसे ही आप ऐप्स एडिटर सर्च करोगे तो आपके सामने देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स जो है वो आ जाते हैं। यहाँ पे आप लोगों को किस एप्लीकेशन की ज़रूरत है, अगर आप अपने कॉइन्स को डायमंड में बदलना चाहते हो तो आपको इसके लिए एक ऐप्स डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है यहाँ पे ए पी के प्लेयर। तो आप देख सकते हो ए पी के प्लेयर्स इसका नाम है। तो आप अपने मोबाइल में जो है इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। तो हम इसे इंस्टॉल करते हैं। और अगर आप भी हैकिंग सीखना चाहते हो तो दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे मैं एवरी संडे को जब लाइव स्ट्रीमिंग करता हूं तो किसी न किसी गेम की हैकिंग भी आप लोगों को सिखाता हूं। तो दोस्तों आज की ये जो वीडियो है केवल और केवल कॉइन को आप कैसे अपने डायमंड में बदल सकते हो इस पर मैं बना रहा हूँ और ये बहुत ही शानदार है। आपको अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि 10 मिलियन, जी हाँ दोस्तों 10 मिलियन इसके डाउनलोड जो है कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपको बस इसे इस यूज़ करना है और आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। जैसे ही ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे देखिए आपको सेलेक्ट करना है सेलेक्ट एपीके फॉर ऐप्स।
ऑल जितने भी ऐप्स हैं वो आपके सामने आएंगे इस तरह से। अब यहाँ से जो है मेन प्रोसेस शुरू होता है, लेकिन गाइस यहाँ से जो मेन प्रोसेस है उसे आप कैसे यूज़ करोगे, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने freefire पे जाना है। अपने freefire को ओपन कर लीजिए। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इसके लिए यहाँ पे आने से पहले आप अपने मोबाइल में अगर वीपीएन का यूज़ करें या वाईफाई का यूज़ करें तो सबसे अच्छा होगा। तो यहाँ पे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फाइल के ऑप्शन पे जाना है। जैसे ही आप फाइल के ऑप्शन पे जाओगे तो एक नया पेज आपके सामने खुलेगा। कुछ यहाँ पे बहुत लंबा समय लग सकता है गाइस, यहाँ पे आपको वेटिंग करनी होगी। और यहाँ पे अब आपको एक एप्लिक ऐप्स यहाँ पे एच टी एम एल मिलेगा एंड्रॉयड मैन्युफैक्चरर्स का, तो इस पे आप क्लिक कीजिए तो इस तरह का पेज आपके सामने जो है freefire के कोड्स जो है ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको स्लाइड करना है नीचे की ओर, और यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ब्रैकेट नज़र आएंगे। यहाँ पे आप लोगों को में से बहुत से जो है समझ नहीं पाएंगे कि यहाँ पे उसे करना क्या है। तो गाइस यहाँ पे देखिए हमारा जो H T M L I P है वो भी यहाँ पे है। तो हमें सबसे पहले तो वीपीएन अगर यूज़ कर रहे हो तो यहाँ से वीपीएन में इसीलिए आपको बोल रहा था ताकि आपका जो I P, I P address है वो यहाँ पे चेंज हो गया आएगा, तो मुझे खुशी होगी क्योंकि इससे जो है आपके अकाउंट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे आप लोगों को देखिए यहाँ पे जो है अपने Diamonds के दिखाई देंगे, तो इन Diamonds को बस आपको यहाँ पे जो है यहाँ पे कुछ नंबर्स यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे दिखाई देंगे, तो इसके आगे आपको जो है बस ब्रैकेट जो है ओपन होगा, तो उसे आप यहाँ पे जो है एट द रेट लगाकर जो है इसे क्लोज़ कर दीजिए। तो इस तरह से देखिए रंग जो है वो बदल चुका है गाइस। इसका मतलब जो है हमने सही जगह पे जो है एट द रेट लगाया था। आईपी आप देख सकते हो दोबारा से चेंज हो गया हमारा। तो गाइस आपको बस इसी तरह से यूज़ करनी है। फिर उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नीचे देखिए सेव का ऑप्शन मिलता है, तो गाइस आपको यहाँ पे सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए जैसे ही बाहर निकलोगे तो इस तरह से आपको डायरेक्ट बाहर आ जाएंगे आप। तो आपको यहाँ से जो है अब नया प्रोजेक्ट जैसे ही बैक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए सेव एड प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है और एक नया प्रोजेक्ट बनाना है। क्योंकि गाइज अगर मैं इस समय क्लिक करूँगा तो ये वीडियो जो है बहुत ही बड़ी हो जाएगी। मैक्सिमम यहाँ पे जो है 15 से 20 मिनट आपको जो है नया ऐप्स जो है तैयार होने में लगेगा। तो आपको जो है 15-20 मिनट वेट करना पड़ेगा अपने सेव द प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद, और ये प्रोजेक्ट ऑटोमेटिक आपके जो है आपके मोबाइल में सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद दोबारा से आपको अपने freefire पे जाना है। तो दोस्तों दोबारा से आप अपने freefire को ओपन कर लीजिए, और जैसे ही आप अपने freefire को ओपन करोगे तो देखिए गाइस, क्योंकि हमारा ये पहले से डायरेक्ट ओपन था तो यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन हमें इसे बंद करना है और आप इसे जो है बंद करके दोबारा से ओपन कीजिए। और अगर ये टेक्निक आपके मोबाइल पे काम नहीं करती है तो मैं आपको बता दूं कि आपको अपना वीपीएन ज़रूर यूज़ करना है, तभी ये टेक्निक काम करेगी। और आपके जो है यहाँ पे आने के बाद 10 से 15 मिनट आपको वेट करना होगा। मैक्सिमम जो है ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट का टाइम लेता है। और ये जो डायमंड है आपके कॉइन जो है वो यहाँ से माइनस हो जाएंगे और आपके डायमंड जो है ऐड होना शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।